हेलो फ्रेंड्स, anjanakitchen में आपका स्वागत है। आज मैं आप सभी के लिए बतासे वाली खीर की रेसिपी लेकर आई हूँ, जो कि बहुत टेस्टी बनती है। तो चलिए फ्रेंड्स, बतासे वाली खीर बनाना शुरू करते हैं। बतासे वाली खीर बनाने के लिए मैंने डेढ़ लीटर फुल क्रीम वाली दूध ले लिए हैं। दूध को मैंने पहले एक बार उबाल कर ले लिए हैं। चार से पाँच इलायची ले लिए हैं। सौ ग्राम छोटे दाने वाले चावल जिससे कि खीर बनती है, इसे गोविंद भोग चावल भी कहते हैं। दो ये मार्केट में बहुत आसानी से मिल जाती है। दो सौ ग्राम बतासा ले लिए हैं। चावल को चार से पाँच बार अच्छे से धो लूँगी और पानी जो है साफ पानी होना चाहिए। ये देखिए, चावल को मैंने अच्छे से धो लिया है। और गैस ऑन करके मोटे तले वाली कढ़ाई में दूध को उबालेंगे। एक उबाल आने के बाद धोया हुआ चावल डाल देंगे और लगातार चलाते हुए मिक्स करेंगे। फ्लेम को मीडियम रखेंगे। अगर मिक्स नहीं करेंगे तो चावल एक साथ तले में जम सकता है और उबाल आने लगी है। अब कुटी हुई इलायची डाल देंगे। आप अपनी पसंद की ड्राई फ्रूट भी डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पर ड्राई फ्रूट का इस्तेमाल नहीं किए हैं, ऐसे ही बनाए हैं। ऐसे ही लगातार चलाते हुए पका लेंगे। अब मैंने इसमें 200 ग्राम बतासे को ऐड कर दूंगी। धीरे धीरे डालना है, जो गरम दूध है वो हाथ में ना आ जाए। अब लगातार चलाते हुए मिक्स कर लेना है। और ये देखिए, खीर गाढ़ी होने लगी है और चावल भी अच्छे से पक गया है। खीर पकने में 20 से 25 मिनट का समय लगा है। अब गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और खीर को ठंडा होने देंगे। कितना अच्छी मलाई वाली खीर बनकर रेडी हुआ है और खीर ठंडा हो गया है। अब इसे एक बॉयल में सर्व करेंगे और गार्निश के लिए कटे हुए काजू, थोड़ी सी किशमिश से खीर को गार्निश करेंगे। आप लोग भी बनाइए, बनाकर खाइए और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए कि आपको बतासे वाली खीर की रेसिपी कैसी लगी, ताकि अगले आने वाली रेसिपी का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। एक लाइक, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें friends. Thank you friends, thanks for watching.